राजाओ का उत्तांत पहला भाग अध्याय ते रह तब यहोवा से वचन पाकर परमिश्वर का एक जन यहुदा से बेतिल को आया और यारोबाम धूप चलाने के लिए वेदी के पास खड़ा था. उस चन ने यहोवा से वचन पाकर वेदी के विरुद्ध यो भुकारा, की वेदी हे वेदी, यहोवा यो कहता है कि सुन, दाउद के कुल में योशियाह नाम एक लड़का उत्पन्न होगा, वह उन उचे स्थानों के याजकों को जो तुझ पर धूप चलाते हैं, तुझ पर बली कर देगा, और तुझ पर मनुष्यों की हड्डिया जलाई जाएगी, और उसने उसी दिन यह कहकर उस बात का एक चिन्ध भी बताया, की यहोवा ने कहा है, इसका चिन्ध यह है कि यहोवेदी फट जाएगी, और इस पर की राख गिर जाएगी, तब ऐसा हुआ, की पर तेल की विरुद्ध पुकार कर कहा था, यारोबाम ने वेदी के पास से हाथ बढ़ा कर कहा, उसको पकड़ लो, तब उसका हाथ जो उसकी ओर बढ़ाया गया था, सुख गया, और वह उससे अपनी ओर खीच न सका, और वेदी फट गई, और उस पर की राख गिर गई, सो व वहचिन्ह पूरा हुआ, जो परमिश्वर के जन ने यहवा से वचन पा कर कहा था, तब राजा ने परमिश्वर के जन से कहा, अपने परमिश्वर यहवा को मना, और मेरे लिए प्रार्थ ना कर, कि मेरा हाथ जोकत्यो हो जाए, तब परमिश्वर के जन ने यहवा को मनाया और राजा का हाथ फिर जोकत्यो हो गया, तब राजा ने परमेश्वर की जन से कहा, मेरे संग घर चल कर अपना प्रान ठंडा कर, और मैं तुझे दान भी दूँगा, परमेश्वर की जन ने राजा से कहा, चाहे तु मुझे अपना आधा घर भी दे, तो भी तेरे घर न कि युवा के वचन के द्वारा, मुझे यु आघ्या मिली है की न तो रूटी खाना, और न पानी पीना, और न उस मारग से लटना, जिससे तू जाएगा, इसलिए वह उस मारग से, जिससे बेतेल को गया था, न लट कर दूसरे मारग से चला गया, बेतेल में एक बुढ़ पर्मेश्वर के जन ने उस दिन बेतिल में किये थे। और जो बाते उसने राजा से कही थी, उनको भी उसने अपने पिता से कह सुनाया। उसके बेटों ने तो यह देखा था कि पर्मेश्वर का वह जन जो यहुदा से आया था किस मार्ग से चला गया। सो उसकी पिता ने उनसे पूछा वह किस मार्ग से चला गया। और उसने अपने बेटों से कहा मेरे लिए गधे पर काठी बांधो। तब उन्होंने गधे पर काठी बांधी और उस पर चड़ गया। और पर्मेश्वर के जन के पीछे जाकर उसे एक बांज रुक्ष के कले बैठा हुआ पाया। और उससे पूछा पर्मेश्वर का जो जन यहुदा से आया था क्या तू वही है। उसने कहा हाँ वही हूँ। उसने उससे कहा मेरे संग घर चल कर भोजन कर। उसने उससे कहा मैं न तो तेरे संग लट सकता और न तेरे संग घर में जा सकता हूँ। और न मैं इस थान में तेरे संग रूटी खाऊंगा, वाद पानी पिऊंगा, क्योंकि यहवा के वचन के द्वारा मुझे यहाग्या मिली, कि वहाँ न तो रूटी खाना और न पानी पिना, और जिस मारगसे तू जाएगा, उससे न लौटना, उसने कहा, जैसा तू नभी है, वैसा मैं भी हूँ, और मुझसे एक दूत ने यहवा से वचन पाकर कहा, कि उस पुरुष को अपने संग अपने घर लौटा ले, और वहाँ रूटी खाए और पानी पिये, यहाँ उसने उससे जूट कहा, अतेव वहाँ उसके संग लौट गया, और उसके घर में रूटी खाए और पानी पिया और जब वे मेच पर बैठे ही थे कि यहवा का वचन उस नभी के पास पहुचा, जो दूसरे को लवटा ले आया था, और उसने परमश्वर के उस चन को जो यहुदार में से आया था, पुकार के कहा, यहवा यो कहता है, इसलिए कि तुने यहवा का वचन ना माना, और जो और न पानी पिना, उसी में तुने लवट कर रोटी खाई, और पानी भी पिया है, इस कारण तुझे अपने पुर्खाओं के कब्रिस्तान में मिट्टी नहीं दी जाएगी, जब यह खा पी चुका, तब उसने परमश्वर के उस जन के लिए, जिसको वह लवटा ले आया गधे पर काठी बंधाई, जब वह मारग में चल रहा था, तो एक सिह उसे मिला, और उसको मार डाला, और उसकी लोथ मारग पर पड़ी रही, और गधा उसके पास खड़ा रहा, और सिह भी लोथ के पास खड़ा रहा, जो लोग उधर से चले आ रहे थे, उन्होंने यह दे कर कि मारग पर एक लोथ पड़ी है, और उसके पास सिह खड़ा है, उस नगर में जाका जहां वह बुढ़ा नभी रहता था, यह समाचार सुनाया, यह सुनकर उस नभी ने जो उसको मारग पर से लोटा ले आया था, कहा, परमिश्वर का वही जन होगा, जिसने यहवा के व जो उसने उससे कहा था, सिहने उससे फाड़ कर मार डाला होगा, तब उसने अपने बेटों से कहा, मेरे लिए गधे पर काठी बांधो, जब उन्होंने काठी बांधी, तब उसने जाकर उस जन की लोट मारग पर पड़ी हुई, और गधे और सिहन दोनों को लोट के पास ख परमिश्वर के जन की लोथ उठा कर गधे पर लाद दे और उसके लिए छाती पीटने लगा, और उसे मिट्टी देने को अपने नगर में लउटा ले गया, और उसने उसकी लोथ को अपने कब्रिस्तान में रखा, और लोग हाई मेरे यह कहकर छाती पीटने लगे, फिर उसे मिट्टी देकर उसने अपने बेटों से कहा, जब मैं मर जाओंगा तब मुझे इसी कब्रस्तान में रखना, जिसमें परमिश्वर का यह जन रखा गया है, और मेरी हड्डिया उसी की हड्डियों के पास धर देना, क्योंकि जो वचन उसने यहवा से पाक कर बेतेल की वे इसके बाद यरोबाम अपनी बुरी चाल से नफिरा, उसने फिर सब प्रकार के लोगों में से उचे स्थानों के याजग बनाए, बरन जो कोई चाहता था उसका संसकार करके वह उसको उचे स्थानों का याजग होने को ठैरा देता था, और यह बात यरोबाम के घराने का प झाल